Australia versus New Zealand match के दौरान Travis Head ने तूफानी शतक ठोक कर रचा इतिहास। एक दिवसीय क्रिकेट वर्ल्ड कप इतिहास में ऐसा कमाल करने वाले पहले बल्लेबाज बने न्यूजीलैंड के खिलाफ मैच में Travis Head ने शानदार 109 रन की पारी खेली। वर्ल्ड कप में वो अपना डेब्यू मैच खेल रहे हैं और one day world cup debut में केवल 59 गेंद पर शतक लगाकर Travis Head ने इतिहास रच दिया है। न्यूजीलैंड के खिलाफ मैच में Travis Head ने 59 गेंद पर शतक लगाकर धमाका कर दिया। Travis Head one day world cup के डेब्यू में सबसे तेज शतक जमाने वाले बल्लेबाज बन गए हैं। हेड 109 रन बनाकर आउट हुए। अपनी पारी में Travis Head ने 67 गेंद पर 109 रन की पारी खेली। अपनी पारी में 10 चौके और 7 छक्के लगाने में सफलता हासिल की। बता दें कि वर्ल्ड कप के शुरुआत में चोटिल होने के कारण हेड टीम से बाहर थे, लेकिन फिट होकर हेड ने टीम में वापसी की और अपने पहले ही वर्ल्ड कप के मैच में 109 रन बनाकर इतिहास रच दिया। Travis Head वनडे में ऑस्ट्रेलिया की ओर से सबसे तेज शतक लगाने वाले चौथे बल्लेबाज बन गए हैं। बता दें कि वनडे में ऑस्ट्रेलिया की ओर से सबसे तेज शतक लगाने का रिकॉर्ड ग्लेन मैक्सवेल के नाम है। मैक्सवेल ने 40 गेंद पर शतक लगाने का कमाल किया था।